नमस्कार, आज के वीडियो लेक्चर में आप सबी का स्वागत है और हमारा आज का टॉपिक है एज एज को हम आयू भी बोलते हैं एज हमारी जिन्दगी में काफी ज़्यादा महत्रपुन रोल अदा करती है जैसे तूल में अड्मिशन लेना हो वोटिंग राइट पाना हो जाब लेना हो जाँ फिर टायरमेंट की एज और भी काफी सारे पहलू हैं जहांपे एज जो है वो काफी महत्रपुन रोल अदा करती है चलिए हम एक एग्जेंपल लेते हैं जाब की आप जानते हैं कि इंडिया में जॉब लेने के लिए एक पर्टिकुलर एज की होती है मिनिमम्म एक्वाइड एज होती है फार एक्जेंपल हम यह मैक्सम जो जॉब्स हैं उनकी एज होती है पर इंडियर्स तो कोई भी कांडिडिट जू अठारा सौन का होता है वो जाब के लिए होता है लेकर चीए सिर्फ आपना साल के होते ही आपको जाब मिल जाती है क्यों कि आपकी एज के साथ और भी कफी परामेटर्स उसका नों में द्यान में रिक्वा जाता है जैसे तो टेशिकल परामेटर्स two a couple सरी जाप्स है जिन्में फिशिकल पारमेटर्स Whenever को देखा जाता है और एक्जेम्पल हाइट आपकी दिखी जाती है आपका weight चेक किया जाता है और भी काफी सारे parameters होते हैं जैसे आपका chest circumference चेक किया जाता है आर्मी में तो आपकी जो 18 साल age है इसके साथ साथ आपके physical age कि आप physically भी 18 साल के हुए कि नहीं हुए कि आपकी जो fitness है आपकी जो body structure है वो 18 साल की बच्चे जितना लगता है कि नहीं लगता है यह दो parameter होगे इसके साथ साथ ही एक और parameter होता है जो चक कियाता है वो है कि आपके जो body organs है आपके body organ systems है जैसे आपका हर्ट हो गया लंक्स होगी आपका cardiovascular system हो गया respiratory system हो गया आपका digestive system हो गया इनकी functioning कैसे है क्या इनकी functioning आपकी age के साथ जो आपकी age 18 साल के साथ मैच करती है कि नहीं करती है क्या यह proper functioning कर रहे हैं कि नहीं कर रहे है और यह check कैसे की जाता है चेक की जाता है आपका मैडिकल टेस्ट से एंड कुछ जॉप्स में रंणिंग कर जाती है जैसे 1600 मिटर रंणिंग होती है आपकी आर्मी में जब जब भी आप रंणिंग करते हैं तो उसमें क्या होता है आपके cardiovascular system आपके respiratory system आपके जो other energy production system है जहांपे recovery system से उनके अपर लोड पड़ता है और उससे उसकी performance चेक हो जाती है इसके साथ साथ medical test से भी आपके जो internal organs है उनको हम चेक कर सकते हैं तो यहां पर physiological age भी चेक हो रही है physical age भी चेक हो रही है और आपकी जो age time के साथ आप कितनी time हुआ आपको दर्थी पर हुए वह एज भी आपकी चेक हो रही है जो हम एक्जेंपल लिए है जो हमने 18 साल के एक और parameter है जो चेक कियाता है वो है mental maturity mental maturity पर चेक कियाता है कि आपकी जो brain की functioning कैसी है आपकी intellectual और cognitive abilities कैसी है और यह चेक होता है आपका रिट्न टेस्स से यहां पर आप देख रहे हैं कि चार तरह की parameters चेक हो रहे है एक तो आपका time चेक हो रहा है कि आपको आपके जनम होगे कितना time होगा है दूसरा आपका चेक हो रहा है physical age यह आपकी physical parameters कैसे है कैसे है इसरा parameter चेक हो रहा है आपका physiological age जिसमें आपके organ systems की functioning की चेक होती है और fourth नमबर भी आपका parameter चेक हो रहा है mental age जिसमें आपकी mental maturity and intellectual capacity and capabilities check होती है जो written test और interview से चेक हो रही है यहां पर आप देख रहे हो कि यहां पर चार तरह की age आपको देखने को मिल रही है सबसे पहली आ रही है यहां पर chronological age जो आप 18 साल से measure कर रहे हो दूसरी आपकी आ रही है अनॉट्मिकल age जिसको हम physical parameter से चेक कर रहे हैं और तीसरी आ रही है physiological age जिसको हम organ system की functioning से चेक करते हैं और last number पर है आपका mental age जो हम चेक करते हैं mental maturity से तो यहां पर आप देख रहे हो कि age कितना टाइप की मिल रही है हमें age मिल रही है चार टाइप की chronological age, chronological age, physiological age and mental age यहां पर हम unit कवर कर रहे हैं growth and development का जिसमें introduction to growth and development meaning and definition of growth and development factors affecting growth and development differences in growth and development and principles of growth and development इन सभी topics की video हमने अल्रडी कवर कर ली है आज का हमाना topic रहेगा age जिसमें आएगा chronological age, anatomical age, physiological age and mental age two individuals of same age may not be similar, their physical abilities वह भी दो individual जिनकी age एक जैसी होगी वह अपनी physical abilities में एक जैसे नहीं हो सकते हैं जैसे height एक जैसी नहीं होगी कही ना कहीं पर फरक हो सकते हैं weight में, weight अलगलग हो सकता है, body size अलगलग हो सकता है यह तो आम बात है, normal चीज है two individuals looking similar in their physical dimensions may not be similar in their physiological capacities और वहीं अगर आपको कोई दो individual मिल जाते हैं जिनकी physical dimensions same है, height weight size same है उनकी physiological capacities same नहीं होगी जैसे VO2 maximum capacity to intake oxygen and cardiac output VO2 maximum होता है आपका body का energy जो आपकी oxygen है उसको use करने की capacity और cardiac output आपका होता है अमारा जो heart है वो कितना blood pump करता है एक minute में यह उनके physiological capacities है यह इन में फरका सकता है अगर उनकी height weight और size भी एक दसा है तो उनका physiological capacities अलगलग हो सकती है and two individuals with similar age physical appearance and physiological capacities may not be similar in their mental maturity और वहीं अगर आप कहीं ना कहीं पर आपको दो बंदे मिल जाते हैं जिनकी जिनकी age भी एक जैसी है जिनके physical appearance means height weight और size भी एक जैसा है और physiological capacities means जो physiological capacities है body की वो भी एक जैसी है तो भी उनमें फरका सकता है कहां पर उनकी mental maturity में hence it becomes important during planning a physical activity program that one should take into consideration age of individual chronological age skeleton maturity means anatomical age functional capacity means physiological age and mental maturity means mental age तो कोई भी अगर आप planning कर रहे हो physical educational programs की तो वहां पर आपको यह सभी चार टाइप की age जो है chronological age है anatomical age है physiological age और mental age इन सभी को consider करना पड़ेगा तब ही आपका plan जो है वो अच्छा बनेगा और उसका result भी अच्छा हैंगे चलिए इन सभी चार टाइप की age जो है इनके meaning इनको measure कैसे की जाता है और इनकी importance कहा है और कहां यह apply होती है इनको हम थोड़ा अच्छे तरीकरी से समझते हैं इससे पहला है chronological age chronological age जैसा आप word देख रहे हैं इसमें chrono word आ रहे है क्रोना क्या होता है chrono जो word है chrono जो शप्त है वह time से relate करता है और chronological age क्या होगी chronological age होगी तो time के साथ आपकी age होई है time के साथ कौन सी age होती है जो आप आम तोर पे daily life में इस्तिमाल करते हो जब भी आपको कोई पूछता है कि आपकी age कितनी है आपकी ओमर के कितनी है जो आप बताते हो वह chronological age होती है जो जिसे हम age of person भी बोलते हैं in years months and days यह आपकी chronological age है इसे years, months, days में ही आप बोलते हो आपने खुद कहीं बार किसी को बताया होगा कि मेरी age 15 साल 5 मेहने और 2 दिन होई है जा जितनी भी आपकी age होई होगी उस तरह से आप बताते हो notify करते हो कहीं farm फिल करना है वहां पे फिल करते हो तो आप जो आप अपनी age time के हिसाब से बताते हो कितने साल हुए कितने महीने और कितने days हुए आप इस दिन से मेजर करते हो न अपनी age को तो उस वह chronological age है और उसको मेजर करने का तरीका है years month और days को चेक करना इसके हिसाफ से कैलेंडर के हिसाफ से जा फिर आप बोल सकते हो कि chronological age क्या है chronological age बोर टाइम है जो हमारे जन्म से लेके test तक जितना बीच में यो time होगा उसे हम chronological age बोलते हैं यह आपकी इस्तेमाल होती है आपकी classifying a person किसी भी individual को classify करने के लिए जैसे major and minor आपने काफी सारे forms में देखा है bank के form में होता है महां पर लिखोता है major or minor in case of minor parents will sign वह major and minor कि साफ से classify कि जाते हैं वह major and minor classify कि जाते है chronological age कि हिसाफ से कि 18 साल से कोई भी individual जो है वह 18 साल से नीचे होगा तो minor माना जाता है और 18 साल से उपर होगा तो वह major माना जाएगा और भी काफी सारी classifications हैं जैसे senior citizen हो गया इसी के साथ में जॉब के लिए अगर आपको जॉब के लिए अपलाई करना है वहां पे भी chronological age ही इस्तेमाल होती है कि आपकी इस 18 साल हुई है तक कुछ jobs के लिए आपको पता है 21 years minimum required age होती है वहां पे भी यही इस्तेमाल होती है और साथ-साथ में retirement की age रिटार होने की particular age होती है जैसे central jobs में 60 years है आपकी retirement की age वैसे ही काफी सारी different jobs है वहां पे अलगल टाइप की retirement age भी होती है तो वह age भी कौन सी है वह chronological age ही वहीं पे इस्तेमाल होती है सात में आपका admission in school आपको रहता है स्कूल में admission लेने के लिए बस्चे की particular age होती है 3-5 साल के पीशमें चूरह होती है वह school में admission लेने के लिए fruit railway के जाती है और उस्तेमाल की जाती है और वह chronological age ही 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 होती है सात में आपका categories in games and sport different games and sports में आपको अलग-अलग categories होती हैं जैसे junior category sub-unior category youth category जैसे youth olympics होते हैं senior and masters category under 17 under 19 under 23 यह काफी सारी sports में categories मना जाती हैं यह सभी categories भी इस बेस पर बना जाती हैं यह सभी categories भी chronological age को जियान में रखके ही बना जाती हैं हम कह सकते हैं कि chronological age हमारी life में काफी जगाओं पर इस्तिमाल होती है और इसका काफी ज़्यादा महत्व होता है chronological age भी आपकी अगाओं अ काफी एग अकादिं काफी एग तु हमारी जाती हैं the word chrono is related to time chronological age means the age of a person recorded in years months and days chronological age is a measure of an individual's age based on the calendar date on which he or she was born it is measured in days once and years it begins from the day when a child is born and is calculated till one dies chronological age is a legal criterion of classifying a person as a child or an adolescent a minor or major his qualification for job in getting admission to schools and in describing different categories in sports and games like youth junior and senior and all other categories based on age next time our anatomical age जैसे chronological age में chrono word था वैसे ही anatomical age में एक word है तो कहते है हम anatomy और anatomy क्या होती है यह structure से लेट करती है क्योंकि anatomy की definition है it is a biological science that deals with structure of an individual तो anatomical age क्या होगी level of growth in structure of an individual और structure जो है यह किसके साथ लिट कर रहा है यह कर रहा है हमारा growth and development of skeletal system क्योंकि हमारा जो body structure है उसका base जो होता है वो skeleton system होता है और skeleton system क्या होता है skeletal system बना होता है आपका bones के साथ तो anatomical age क्या होगी आपकी जो bones है उनकी ossification कैसी होई है और साथ साथ में quality of bones तो यहां पर हम कह सकते हैं कि anatomical age refer कर रही है कि bones की growth कैसे हो रही है हमारी कितनी growth होई है बोन्स की हमारी अपनी chronological age के हिसाब से और साथ साथ में उन bones की quality कितनी है उनकी density कैसी है उनकी build quality वो strong है कि weak है वो भी measure की जाती है चक की जाती है नाट्मिकल age को measure करते हैं नाट्मिकल age को measure करने का एक simple सा तरीका है वो है सबसे पहला x-ray से x-ray से क्या होता है x-ray से हम image बनाते हैं किसी भी bone की image लेते हैं और उस image से हम देखते हैं कि bone की growth कितनी होई है और साथ में bone की quality क्या है यह तो एक तरीका हो गया नाट्मिकल age को चक करने का दूसरा तरीका है हमारा height, weight and skeleton maturity को check करना यह तरीका कैसे काम आता है यहां पर क्या कहीं आता है कि scientist जो होते हैं वो किसी particular age for example हम ले रहे है 17 years age के कोई आप 17 years के age के वो कोई 1000 candidate ले ले लेंगे उन सभी candidate की height check करेंगे weight check करेंगे और उनकी skeleton maturity check करेंगे वैसे ही वो 18 years age के height, weight और skeleton maturity check करेंगे उसी तरह से 19 years की height, weight और skeleton maturity check करेंगे तो क्या होगा जब सभी age group का एक average निकल जाएगा average कैसे निकलेगा जैसे for example 17 years के जो बच्चे थे 1000, 2000, 10,000 जितने भी उनने subject लिया था experiment करने के लिए उनका मानलो height आया 5 feet 2 inch और 18 years बालों का क्या आया? 18 years बालों का आया 5 feet 6 inch और 19 years का आया 5 feet 7 inch तो क्या हो रहा है यहां पर? 17 years का average height जो है 5 feet 2 inch है, 18 years का average height 5 feet 6 inch है और 19 years के बच्चों का height जो है average height 5 feet 7 inch है वैसे ही weight निकलेगा और वैसे ही skeleton maturity को भी देखा जाएगा तो यहां पर अगर हमने किसी बच्चे की inautomical age को measure करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे उसकी chronological age को देखेंगे for example chronological age है 18 years तो हम उस बच्चे की 18 years जो हम उस बच्चे की height चेक करेंगे मान लो उसकी height आई 5 feet 2 inch तो यहां पर हम उसकी height को जो 18 साल का बच्चा है उसकी height को compare करेंगे उसके जो table बढ़ना हुए age group table तो वहां पर 18 साल की बच्चे की height क्या है 5 feet 6 inch लेकिन उसकी 5 feet 2 inch height है तो जो 5 feet 2 inch height कहां पर fall कर रही है हो 17 years में fall कर रही है तो हम कह सकते हैं कि इस बच्ची की अंötनामिकल एज कितनी है in on the logी के इसकी है 17 और इसकी chronological एज कितनी है 18 years तो दोनों में फरका गया अणीं को लेंज अलग होती है और chronological ओद्री होती है कोई भी जो 18 साल का बच्चा है उसकी नॉट्मिकल एज 17 भी आ सकती है, 18 भी आ सकती है, 19 भी आ सकती है, इससे कम भी हो सकती है और जादा भी हो सकती है, depending upon his physical abilities, जैसे height होगी, weight होगया, skeleton maturity होगी, उसकी growth of bones होगया, जा फिर number of teeth जो है, वो count करके हम चेक करते हैं कि किसी भी बच कि क्या चेक कर सकते हैं, और यह इस्तेमाल कहा होती है, यह हमारी इस्तेमाल होती है, ट्रेनिंग शेडियूर्स मिनाने में, क्यों हो ट्रेनिंग शेडियूर्स मिनाने में, जब हमें किसी बच्चे की इन आप्मिकल एज पता होगी, उसका जो skeleton maturity हमें पता है, structure की quality अच्छी जब हमें यह पता चल जाता है, जब हमें यह पता चल जाता है, जब हम अच्छा training schedule plan कर सकते हैं, क्योंकि अगर 18 years का बच्चा है, और इसकी skeleton maturity 15 साल के बच्चे जितनी है, तो हम क्या करेंगे, उसका training schedule है, 15 साल के बच्चों के बच्चों के बनाएंगे, ना कि 18 years के बच्च के बच्चे की जितनी है, तो हम उसे 17 years के बच्चों के साथ training कर आ सकते हैं, training schedule बनाने में हमें अनौटिकल एज help करती है, और साथ साथ में, अगर कुछ candidate का, कुछ बच्चों का, कुछ players का जो हमारा age certificate हमें नहीं बिलता है, competition के time हमने check करना होता है, कुछ लोग fake certificate बनाके च using anautomical age, वो कैसे measure करेंगे, वो measure होता है आपका wrist bones की ossification को check करके, हमारे जो wrist में carpal bone होती है, उनकी ossification, उनकी maturity कैसी है, उससे हमें बच्चे की किसी भी individual की chronological age है, chronological age को हम निकाल सकते हैं, जा उसकी judgment कर सकते हैं, थोड़ा idea लिखा सकते हैं, तो यहां पर anautomical age उसका इस्ति training schedule सचे मिनाने में और अगर हम, और साथ में हम किसी भी individual की chronological age का गैस भी लगा सकते हैं, The word anatomy is related to structure of human being, तो anatomical age क्या होगी, related to growth of structure of an individual with time, it is referred to growth and development of skeletal system, the quality of bone structure or ossification of bones is a major factor in determining anautomical age and through x-ray the development of skeleton can easily be determined, anautomical age is also the age derived by measuring the physical development of a person's body like height, weight, skeleton maturity in relation to specified chronological age. For example, if a 7-year child's height and weight falls within the range of 5-year-old, then his anautomical age will be given as 5, not 7. Certain tables have been developed that describes the chronological age and related height, weight and other physical characteristics at that particular chronological age. It is also called physical age. Anautomical age can also be calculated by counting number of teeth a child has at a particular age. Anautomical age is very helpful in preparing training schedules for the younger sports persons whether they should be exposed to heavy weight training or not. It is also useful in determining age of a player or child when chronological age is not available. Next है हमारा physiological age. So, जयासे chronological age में chrono word था, anautomical age में anautomy word था, वैसे ही physiological age में जो word महतरपूर्न है वो है physiology. इसका meaning होता है functioning. और physiology की definition है biological science that deals with study of functioning of an individual or functioning of different organs and organ systems of an individual. तो physiological study करती है कि हमारे जो organs हैं जा फिर हमारे जो organ systems हैं जैसे digestive system, cardiovascular system, respiratory system, etc. और भी काफी सारे हमारे body में systems हैं. वो कैसे function कर रहे हैं, हमारे organs कैसे function कर रहे हैं, organs जैसे heart, lungs, liver, kidneys और भी काफी सारे organs हैं जो हमारी body में, हमारे जो organ systems हैं. इनकी functioning कैसे हो रही है यह deal करता है हमारा subject physiology. तो physiological age क्या होगी? physiological age होगी, chronological age के relation में, हमारी जो chronological age है, हमारी जो हम age इसमाल करते हैं in common life में, उसके हिसाब से हमारे जो organ systems हैं, जो हमारे different organ systems हैं, जा फिर various हमारे organs हैं, वो हमारे chronological age की हिसाब से कैसे function कर रहे हैं? क्या अगर आपकी age 20 शाल है, तो क्या आपकी organ systems यह क्aderतों इसमीच की age के устburg retro Tisch to subject psychology. जा फिर आपकी age 70 है तो आपके organs 70य की age की हिसाब से function कर रहे हैं? तो उनमें चेंज आ सकती है, अगर आपकी chronological age 20 साल है, तो हो सकता है कि अगर आप weak हो, कमज़ूर हो, तो आपके organ systems 30 साल के हो चुके हो, उसकी age ज्यादा हो, क्योंकि वो फोड़े से weak हो चुके हो, और वहीं दुसरी तरफ अगर एक individual 60-70 साल का है, और वो fitter रहता है, और organ systems है, उनकी functioning कैसी है, आपकी chronological age के हिसाब से, it is also called biological age, physiological age को हम biological age भी बोलते हैं, तो हम कह सकते हैं simple तरीके से कि जो physiological age क्या है, वो हमारी functional capacities और capabilities, हमारी जो organs और organ systems है, उनकी functional capacities और functional capabilities को consider करता है, physiological age को measure करने का एक तरीका है, जो हमारी secretion of hormones from various, हमरे body में काफी सरे glands होते हैं, वो क्या करते हैं, वो hormones secret करते हैं, तो उनका level of secretion कैसा है, उसको देखके भी हम physiological age को measure कर सकते हैं, और साथ-साथ में हमारे जो organs और organ systems की functioning कैसे हो रही है उसको देखके भी हम physiological age को measure कर सकते हैं physiological age जो है वो हमेशा depend करती है हमारे lifestyle के उपर साथ में हमारी diet के उपर, disease के उपर, हमारे social life कैसी है family life कैसी है, exercise and rest कैसी करते हैं हम और हमारा stress level कैसा है इन सब पर हमारी जो physiological age है वो depend करती है और साथ-साथ में depend करती है हमारे environment के उपर हमारा जो physical environment है या फिर social environment है वो कैसा है और हमारे genetics factors कैसे हैं हमें genes में, हमारी heredity में हमें अपने parents से क्या मिला हुगा है तो हम यहां पर कह सकते हैं कि जो physiological age है उसको study करके उसको रोक के या फिर उसको थमझ के हम अपने aging process को delay कर सकते हैं हम अपनी aging को रोक सकते हैं कैसे आईए एक example से समझते हैं for example एक individual है उसकी age है 45 years और उसके जो body organs है वो function कर रहे हैं एक 70 years के individual जैसे क्यों function कर रहे हैं क्योंकि वो क्या करता है वो smoking करता है alcohol drink करता है exercise को वो नहीं करता है और diet भी अच्छी नहीं लेता है तो उससे क्या होगा इन सभी factor से क्या होगा उसके जो organs है जा फिर उसकी जो organ systems है वो decay हो जाएंगे जल्दी weak हो जाएंगे और इस वजय से उसकी जो organ systems हो है वो जल्दी 70 years के सतर साल की age तक पहुंच जाएंगे लेकिन उसकी reality में जो age है वो है 45 years chronological age 45 years है वहीं दूसरी तरफ एक individual है वो 60 years का है और वो क्या करता है वो daily exercise करता है diet अच्छी लेता है smoking नहीं करता है वो और drink नहीं लेता है means alcohol drink नहीं करता है वो दूसरे क्या हो है उसकी habits है वो अच्छी habits होने की बज़ाद से उसके जो organs है वो इतनी जल्दी aging उनकी नहीं होगी वो decay नहीं होंगे वो decay नहीं होंगे वो strong हो जाएंगे और strong होने की बज़ा से उनकी जो age है 60 years की बज़ा है उनके जो organs है 40 years 45 years इसके around individuals की age 40 to 45 years होती है उसके हिसाब से उनके organs काम कर रहे होंगे तो क्या किया उन्होंने उन्होंने उनकी जो chronological age थी 60 years लेकिन उन्होंने exercise करके diet अच्छी लेके rest अच्छी करके अगर यह सभी अच्छे होंगे आपकी लाइफ में तो आपकी aging process रिबर्स हो सकती है और डिले भी हो सकती है जिसे एक आव हल्दी लाइफ जी सकते हैं The word physiology is related to functioning of different organs and organ systems of the body. Hence physiology refers to or physiological age refers to the level of functioning of different organs and organ systems of our body. It refers to how well or poorly your body is functioning relative to your chronological age. It is also called biological age. In simple words we can say that physiological age describes the development of functional capacities and capabilities of the body. Secretion of hormones from various glands and functional conditions of organs is taken into account while calculating this age. It has been noticed that some children are advanced in chronological age are still physiologically immature. This should be taken into consideration while planning physical activity program. जब भी हमने को physical activity program करना है तो हमने बच्चे की physiological age उसकी organ systems को तो देख लेना चाहिए. कहीं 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 बार क्या होता है कुछ लोगों की chronological age ज्यादा होती है लेकिन उनकी physiological age इतनी अच्छी नहीं होती है उसे उनको problem हो सकती है. Physiological age depends upon lifestyle, diet, nutrition, exercise, fitness, habits, disease, stress level, social life, and family life. साथमेह, personal life work, hobbies, emotional state, environment factors, and genetic factors. Depending upon our lifestyle, we can reduce biological age. We can reverse and delay aging process by improving our physiological age. For example, if your chronological age is 50 years, and because of your healthy lifestyle, functioning of your body is similar to an individual of 35 years. Then your physiological age will also be 35. Last हमारा है topic, last हमारा सब topic है mental age. Mental age, यह किसे relate करती है, यहाँ पर जो word आ रहा है, mental means यह relate करता है आपको brain के साथ. और आपका brain क्या करता है, वो intellectual or cognitive functioning करता है, means intellectual or cognitive abilities को चेक करना, intellectual or cognitive abilities की maturity कितनी है, वो mental age से चेक होती है. अगर आपकी intellectual or cognitive abilities अच्छी है, आपकी intelligence अच्छी है, तो आपकी mental age अच्छी है, अगर वो कमजोर है, वीक है, तो आपकी mental age भी कम है. तो हम mental age को बोल सकते हैं, it is a mental ability as compared to other children. दूसरे बच्चों के साथ compare करके जो आपकी mental ability आती है, वो आपकी mental age होती है. अगर उस बच्चे की mental development अच्छी हो, तो उसकी mental age अच्छी होगी, और अगर किसी बच्चे की mental development अच्छी नहीं होगी, वो कम होगी. mental age को measure करने का तरीका क्या है, compare करना, intellectual performance, chronological age के base के ओपर, means, उस mental age is measured by standardized intelligence test. For example, एक कुछ IQ test होते हैं, अगर 14 इसका बच्चा है, उसका IQ test लिया हमने, और इसका result आया 6 points, वही IQ test का standard norms होते हैं. Standard norms में आता है, जैसे 14 years, 15 years, 16 years, 13 years, 17 years, standard norms में सभी की average points दी होती है. मालनो 13 years का है 5, 14 years का है 6, 15 years का 7, 16 years का 8 और 17 years का 9 points हैं, आपके जोस्ट Standard norms है IQ test के, तो अगर आपको किसी बच्चे की age को check करना है, जैसे यहाँ पर हमने example लिए थी 14 years के बच्चे की, हमने IQ test लिया और उसके points है 6, तो हमने यहाँ पर देखना है कि 6 points इस age मिफाल करता है 14 years से, means, जिस बच्चे की chronological age 14 years है और वो 6 points लेता है, तो means, उसकी mental age भी 14 years ह वहीं दूसरी तरफ एक 13 years का student है और उसने point लिए 9 IQ test में, तो हम यहाँ पर देखेंगे 9 points कहाँ पर है, 9 points है 17 years की age के पास, तो हम कह सकते हैं कि जो 13 years का बच्चा है, जिसकी chronological age 13 years है, उसकी mental age कितनी है, उसकी mental age 17 years है, और वहीं दूसरी तरफ इसका उल्टा भी हो सकता है, क 5 points भी ले सकता है, तो chronological age 17 years है, लेकिन 5 points कहाँ पर फफाल कर रहे हैं, 13 years की age में, तो 17 years की age बच्चे के mental age क्या होगी, 13 years age होगी, तो यहाँ पर यह बैरी हो सकता है, as per the points, as per the points taken by a student, इन्हें IQ test. The word mental is related to our intellectual and cognitive abilities. It is related to intelligence. Mental age is a concept related to intelligence. It looks how a specific individual at a specific age performs intellectually compared to average intellectual performance of that individual's actual chronological age. Mental age refers to child's current mental ability as compared to other children of different ages. It is related to the development of a child. If a child of 5 years responds to questions at about the same correction as an 8 year old, the child would be said to have a mental age of 8. A child who has limited mental abilities is able to perform on a level of characteristics of younger children and a child who appears to be gifted is able to perform on the level of older children. means, if a child of mental abilities is limited, then what will happen? If a child of a child is able to perform on a level of characteristics of a child, the child of a child, the child of a child is able to perform on a level of characteristics of a child. Mental age is able to perform on a level of characteristics of a child. Mental age is a measured by standardized intelligence test. तो यहां पर हमने देखा चार टाइप की एज थी सबसे पहले थी, chronological age, जिसमें age of person in years, months and days देखी जाती है. यह एज हम इस्तमाल करते हैं, job में, admission में, age of, age categories in different sports. अलगलग स्पोर्स में age category को बनाने में हमें help करती है, chronological age. वहीं दूसरी तरफ जो इनाटिमिकल age है, वो body structure को study करती है, body structure के सारे लेट करती है, और sculptural system की maturity जो है, उससे लेट करती है, और bones की justification, means growth of bones, उससे लेट करती है. height और weight हमारा कितना increase हुगा है, किस तरह से हमारी body का height और weight बड़ा है, हमारी chronological age के हिसाब से, वो देखा जाता है, अगर आपने chronological age को measure करना है. यह इस्तमाल होती है, टेर्निक शुलूर्ण में और किसी भी player की age को measure करने में, अगर उसकी chronological age अवलेबल नहीं है. Physiologically, जो है, वो functional capacities के साथ deal करती है, various organs और organ systems किस तरह से काम कर रहे हैं, कैसे functioning कर रहे हैं, उनका level of growth, level of functioning कैसी है, और यह, जो physiological age है, यह depend करती है, lifestyle पे, diet पे, आपके diet पे, social life पे, family life पे, आपके disease तो नहीं हुए, आपको कही, आपका stress level तो नहीं है, environment आपका अच्छा है कि और साथ में आपका genetic factors कैसे हैं, और physiological age को हम control करेंगे, तो हम aging process को delay कर सकते हैं, जा फिर reverse भी कर सकते हैं, लास्ट है हमारी mental age, जो intellectual and cognitive abilities को study करती है, जो intellectual and cognitive abilities पे depend करती है, यह हमारी intelligence और mental development पे depend करती है, जिस तरह की intelligence होगी, जिस तरह का mental development होगा, बैसी ही हमारी mental age होगी, और mental age को हम measure करने का एक तरीका है, वो है standardized test, IQ test, तो यहाँ पर हमने देखी, चार तरह की age होती है, पिसी भी individual की, वो है chronological age, medical age, physiological age and mental age, और इन चारों को इस्तेमाल किया जाता है, जब भी कोई physical education program बनाए जाता है, तो इन चारों का वहाँ पे घ्यान रखा जाता है, ताकि कोई भी जो program बने उसका best result आए, और अच्छी development हो, अच्छी personality development हो individual की, और कोई injury, कोई problem भी ना हो during training and participating in and during participating in games and sports. While preparing various plans of physical education program, knowledge of chronological age, physiological age, anathemical age and mental age is kept in mind and during training, the training plans are built according to the age, physical maturity, physiological maturity and mental maturity of the participants. तो आज का हमारा topic था, age, chronological age, जिसमें हमने अनाटमिकल age, physiological age और mental age को discuss किया, इसके साथ हमारा unit है, growth and development का, वो complete होता है, जिसमें introduction, meaning, definition, factors, factoring, growth and development, differences in growth and development and principles of growth and development हमने पहले कवर किये थे, आज हमने यह वाला topic कवर किया, age वाला, अभी next video में हम किसी next unit को study करेंगे, next unit को शुरू करेंगे, आपके तीन unit बजते हैं आपके B.S. Mr. First Slayers के, जिसमें आपका एक है Olympic Games, दूसरा है आपका sports institution जैसे SI हो गया, IOA हो गया, आपका NIS हो गया, तो यह sports institutions हैं कुछ इंडिया के, उनके बारे में हम discuss करेंगे एक unit में, और तीसा unit आपका जो बजता है, वो है आपका, History of Physical Education in India, यह तीन unit को हम कवर करेंगे, अपनी next वीडियो में, किसी एक unit से शुरू करेंगे, जहां Olympic वाला होगा, जहां sports institution, जहां फिर History of Physical Education in India, चलिए मिलते हैं next वीडियो में, till then, take care, goodbye, thank you.